Hi everyone, hope you doing well. So जैसे आपको पता ही होगा, ये हमारी basic to advance master class series का सेकेंड वीडियो है, जहाँ हम कंप्लीट stock market का नॉलेज जो आपको बहुत सारे ट्रेनर्स पाँच हज़ार से लेके पचास हज़ार तक भी चार्ज कर रहे हैं, वो सब हम आपको प्रोवाइड करेंगे, वो भी without any charges. Last video में आपने बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए थैंक यू। जैसे आपको टाइटल से समझा होगा कि ये इस सीरीज़ का सेकेंड वीडियो है। अगर आपको ये कोर्स स्टार्ट से स्टार्ट करना है तो आपको इधर ऊपर आई कार्ड या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ पर इसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो आप स्टार्ट से देखोगे तो आपको पूरा फ्लो रहेगा। ये प्लान तो नहीं था, बट डेज के हिसाब से जब मैं शेड्यूल कर रहा था तो इत्तेफाक से ये वाला वीडियो मेरे बर्थडे के दिन ही आया है। Maybe that's a good sign. चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम इंट्रो देखते हैं, जहां हम इसका सेकेंड पार्ट कवर करेंगे और सेकेंड पार्ट में हम timeframes और टाइप ऑफ charts देखेंगे। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. चलिए सबसे पहला टॉपिक आज के लिए, दैट इज timeframes. कौन सा timeframe किस लिए यूज़ किया जाता है वो अपन से देखते हैं। Technically there are four different type of trading styles. First is scalping, second is intraday, third is swing and fourth is positional. ये सब आपको मालूम होगा, बट स्टिल मैं कवर कर रहा हूँ। अगर आप 9:15 से 3:30 तक ट्रेड करते हो तो आप उसे स्कैल्पिंग और इंट्राडे में से एक मान सकते हो। अगर आप वन डे से लेके सिक्स मंथ तक होल्ड करते हो तो आप उसको स्विंग ट्रेडिंग मान सकते हो। अगर आप सिक्स मंथ से लेके वन ईयर तक ट्रेड करते हो तो आप उसको पोजिशनल ट्रेड मान सकते हो। और अगर आप एक साल से ज़्यादा होल्ड कर रहे हो तो उसे इन्वेस्टमेंट बोला जाता है। सो, अगर हम स्कैल्पिंग की बात करते हैं तो scalping one second, two second, five second, ten second, one minute, three minute, ये सब timeframe को यूज़ करते हैं। और अगर इंट्राडे की बात करते हैं तो इंट्राडे पाँच मिनट का timeframe होता है, फिफ्टीन मिनट्स का होता है, थर्टी मिनट्स का होता है और मैक्स वन आवर का timeframe होता है। स्विंग में thirty minutes, one hour, one day, one week और मैक्स वन मंथ के timeframe में ट्रेड किया जाता है। इसमें आप वन मंथ तब देखते हो जब आप ऑलमोस्ट फाइव मंथ का ट्रेड सोच रहे हो, और पोजिशनल के लिए वन वीक, वन मंथ ऐसे timeframes देखा जाता है। अब ऊपर दिखाए गए timeframes के अलावा भी बीच के timeframe आप यूज़ कर सकते हो। जैसे कुछ लोग इंट्राडे में टेन मिनट्स का timeframe यूज़ करते हैं और कुछ लोग स्विंग में फोर्टी फाइव मिनट्स का timeframe यूज़ करते हैं। बट जनरली आपको ये ऑड timeframes जैसे फोर्टी फाइव मिनट्स हुआ या टू मंथ्स हुआ, ये सब आपको प्लेटफॉर्म्स में नहीं मिलेगा किसी भी, अनलेस एंड अनटिल आपके पास ट्रेडिंग व्यू का प्रो वर्जन हो जहाँ पर आप ऐसे कस्टम timeframes ऐड कर सकते हो। अब out of these four trading styles, ये स्कैल्पिंग का timeframes है ना, that is the most risky time frame, क्योंकि these are extremely volatile moves. Generally पाँच मिनट भी रिस्की माना जाता है, बट बहुत लोग इससे कंफर्टेबल है और इसको यूज़ करते हैं, इसके लिए इसको इंट्राडे में ही लेते हैं।
सो, जैसे आपको पता है timeframe जैसा बढ़ता रहेगा तो मार्केट का वॉलिटिलिटी और रिस्क दोनों कम होता रहता है। जितना आप स्मॉलर timeframe यूज़ करते हो आपको उतना ही उसमें फॉल्स सिग्नल्स मिलते जाएगा। यही सब रीज़न की वजह से पोजिशनल और स्विंग ट्रेडिंग बिगनर्स को यूज़ करने के लिए बोला जाता है, क्योंकि उसमें कम रिस्क होता है। और जब आप ये मास्टर कर लोगे ना, फिर ही आपको इंटरडे में कूदना चाहिए। और मैं आप में से किसी भी बिगिनर्स को स्कैल्पिंग बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूँगा। स्कैल्पिंग जिसको जानना है, आप सिंपली समझ सकते हो कि बहुत छोटे मोमेंट्स कैप्चर करते हैं और इस छोटे मोमेंट्स के लिए भी आपको ह्यूज कैपिटल चाहिए और या फिर ह्यूज मार्जिन चाहिए। जब आप इंट्राडे करते हो तब आपको माइनर मूवमेंट्स ही कैप्चर करना होता है, बट वो मूवमेंट स्कैल्पिंग से बहुत बेटर होता है और स्कैल्पिंग के कंपैरिजन में आपको कैपिटल या मार्जिन दोनों कम लगता है। दोनों में आपको ट्रेड 3:30 के पहले ही क्लोज करना है, सो ऑब्वियसली इनमें एक इनहेरेंट रिस्क तो है ही। स्विंग और पोजिशनल में क्या है कि आपके पास एक ऑप्शन है कि अगर समझो कि ट्रेड आपका ऑपोजिट गया तो आप उसको इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट कर सकते हो। मैं ये सजेस्ट तो नहीं करता, but if a stock is a good quality stock तो आपके पास ये ऑप्शन तो है ही और इसमें आपको कंपैरेटिवली कम मार्जिन लगेगा। आगे बढ़ने से पहले I would like to give a shout out to Chart Prime, who are today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन trader पे फोकस्ड है जो अपने ट्रेडिंग करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह यूज़ करते हैं अपने एनालिसिस में। ये आपको पाँच इंडिकेटर प्रोवाइड करते हैं which has more than twenty different unique confluence point जो आप आपके एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। जैसे उनका एक इंडिकेटर है चार्ट प्राइम ऑसिलेटर करके, अगर आपने इनका सब्सक्रिप्शन लिया है सो आई हाईली रिकमेंड कि आप इनका ये वाला इंडिकेटर ज़रूर एक्सप्लोर करना, क्योंकि I feel this is a powerful indicator. इस पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया भी है। इस ऑसिलेटर में उन्होंने बहुत सारे बेरिश या बुलिश सिग्नल को एक साथ क्लब कर दिया है, जैसे ये मैक्रो ओवरबॉट और ओवरसेल रीजन, ये ट्रेंड डॉट्स, ये रेगुलर या फिर हिडन डिवर्जेंस दिख जाता है आपको, या फिर ये रिवर्सल वार्निंग्स हुआ और ये माइक्रो बैंड्स हुआ एक्सेट्रा। और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें जिसको आप क्लब करके एक पावरफुल strategy भी बना सकते हो। अब सेटिंग्स में देखिए, यहाँ इतने सारे फीचर्स हैं। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता कि आपको हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम traders हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would advise to take their one month subscription and try out their product yourself, और जितना एक्सपेरिमेंटेशन करना है कर लो। अगर अच्छा लगता है तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करो, कौन फोर्स करता है। और डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक रहेगा, और अगर आपने वो लिंक से अकाउंट ओपन किया तो आपको फोर्टी परसेंट तक ऑफ मिल जाएगा इनका प्रोडक्ट्स में। So if you find it interesting, make sure to check them out.
अब नेक्स्ट टॉपिक जो आता है that is type of charts. वैसे तो कई टाइप के charts हैं, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। मेनली लोग तीन टाइप के charts रिफर करते हैं, that is line chart, bar chart और candlesticks. अब इसमें से भी ऑलमोस्ट 80% traders होते हैं ना, वो सिर्फ candlesticks देखते हैं, बट आपको बाकी टाइप के charts का भी आइडिया होना चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे line chart की। लेट्स से मंडे मार्केट यहाँ क्लोज हुआ, फिर ट्यूसडे को मार्केट यहाँ क्लोज हुआ, फिर वेनसडे को यहाँ, थर्सडे को यहाँ और फ्राइडे को यहाँ। तो इन पॉइंट्स को जब आप ज्वाइन करोगे ना एक लाइन से, तो ये चार्ट जो बन जाता है उसको line chart माना जाता है। सो डेफिनेशन देखते हैं। A line chart is a graphical representation of an asset's historical price action that connects a price of data points with a continuous line. जिसे आप देख सकते हो यहाँ timeframe 5 मिनट्स का है और मैं इधर ऊपर कैंडल्स को चेंज करके line chart में चेंज कर रहा हूँ। तो आपको इस चार्ट में हर एक पॉइंट जो दिख रहा है वो हर 15 मिनट्स का क्लोजिंग प्राइस डिनोट कर रहा है। ऐसे ही आपको अलग-अलग timeframes में line chart मिल सकता है। सिंपली timeframe चेंज कर दो और मिल गया। सो अब नेक्स्ट सवाल होगा, line chart यूज़ क्यों करते हैं? देखो, line chart से आपको इतना ज़्यादा डेटा तो नहीं मिलता, बट एक रफली ट्रेंड का आइडिया पता चल जाता है। जैसे यहाँ देखो, ये एक अप ट्रेंड है, आपको सिंपली देख के ट्रेंड आइडेंटिफाई हो रहा है, और या फिर यहाँ पर देखिए रिवर्सल है, ये सब, ये सब आपको इजीली स्पॉट हो सकता है line chart में। ये हो गया हमारा line chart. हम चलते हैं नेक्स्ट चार्ट पे, that is bar chart. Bar chart को O H L C chart का भी पार्ट बोलते हैं। अब आप पूछोगे O H L C chart क्या होता है? O H L C chart हमको ये बताता है कि स्टॉक ओपन किधर हुआ है, कितना हाई बनाया है, कितना लो बनाया है और क्लोज किधर हुआ है 15 मिनट्स में या फिर रिस्पेक्टिव timeframes में। ये अपने को एक O H L C chart से पता चलता है। जैसे आपने line chart में देखा, आपको सिर्फ वहाँ एक ही फंक्शन दिखता है और वो है उसका क्लोजिंग, बट यहाँ पर आपको टोटल 4 फंक्शन दिखता है। इससे क्या होता है, आपको एक बेटर आइडिया आ जाता है कि स्टॉक आगे कैसे परफॉर्म करेगा और आपके ट्रेडिंग सिग्नल्स का एक्यूरेसी भी बढ़ जाता है। सो अब O H L C chart में सबसे पहला टाइप होता है bar chart. Bar chart के भी 2 टाइप्स होते हैं, एक होता है बुलिश बार और एक होता है बेरिश बार। जनरली बुल्स उन्हें बोला जाता है जो मार्केट को ऊपर लेना चाहते हैं और बेयर्स उनको बोलते हैं जो मार्केट को नीचे ले जाना चाहते हैं। इसमें बुल्स इसके लिए बोला जाता है क्योंकि आपको भी पता है कि बुल्स एग्रेसिव होता है और वो अटैक करते वक्त हॉर्न्स अपने ऊपर रखते हैं, वेयर एज जो बेयर्स होते हैं ना वो अटैक करते हैं ना ऐसा नीचे साइड अटैक करते हैं। सो इसलिए उसको सेलिंग से एसोसिएट किया गया। सो जब भी हम एक बुलिश बार बोलते हैं ना, उसमें क्या होता है, लेट्स से कि स्टॉप इधर ओपन हुआ, फिर थोड़े, थोड़ा नीचे गया और एक लो बनाया, फिर वापस ऊपर गया और इधर एक हाई बनाया और फिर जाके यहाँ क्लोजिंग दिया। अब आप यहाँ देख सकते हो क्लोज प्राइस ओपन प्राइस के ऊपर है, सो इसलिए इसको बुलिश बार बोलते हैं क्योंकि उस दिन स्टॉक ऊपर गया है और इस बार को ग्रीन से डिनोट किया जाता है।
सिमिलरली बेरिश बार आप किसको बोलते हैं? जिससे लेट्स से कि मार्केट इधर ओपन हुआ, फिर एक हाई बनाया, फिर जाके एक नीचे एक लो बनाया और फिर यहाँ जाके क्लोज हुआ। अभी ये एग्जाम्पल में आप देखो, क्लोज प्राइस मेरे ओपन प्राइस के नीचे है, सो इसके लिए हम इसको बेरिश बार बोलते हैं क्योंकि उस दिन आपका प्राइस नीचे गिरा है और बेरिश बार को हम रेड कलर से डिनोट करते हैं। ट्रेडिंग व्यू में आपको ऐसा इजीली दिख जाएगा बेरिश और bullish bars. So this concludes our bearish and bullish bars. But कैसा है ना, लोग जनरली candlestick ज़्यादा प्रीफर करते हैं। टेक्निकली candlestick और bar chart सेम ही है, बट कैसा है candlestick विजुअली लोगों को ज़्यादा क्लियर पिक्चर देता है, इसके लिए लोग candlestick ज़्यादा प्रेफर करते हैं। और candlestick में आपको पैटर्न्स बहुत जल्दी स्पॉट हो जाते हैं। आज हम candlestick शॉर्ट में देखेंगे क्योंकि candlestick के ऊपर एक डेडिकेटेड सेशन ऑलरेडी आने वाला है। सो candlestick भी same O H L C chart का ही हिस्सा है। candlestick भी टू टाइप्स के होते हैं, एक बुलिश कैंडल और फिर होता है एक बेरिश कैंडल। सो जब आप बुलिश candlestick बोलते हो तो उसमें क्या होता है कि ओपन, लेट्स से कि प्राइस इधर एक ओपन हुआ है, फिर ज़रा सा नीचे गया और एक लो बनाया, फिर ऐसे ऊपर गया और एक हाई बनाया और लास्ट में यहाँ जाके क्लोज हुआ। सो ये वाला जो बीच का पार्ट है वो कैंडल जैसा बन जाता है। यहाँ क्लोज प्राइस ओपन प्राइस के ऊपर है, सो इसके लिए ये वाले पार्ट को ग्रीन से डिनोट किया जाता है और इस कैंडल को हम लोग एक बुलिश कैंडल बोलते हैं। सिमिलरली बेरिश candlestick भी ऐसे ही होता है। लेट्स से कि मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, फिर जाके एक हाई बनाया, फिर जाके एक लो बनाया और लास्ट में यहाँ क्लोज हुआ। सो ये बीच वाले पार्ट को हम एक कैंडल जैसा बनाते हैं। सिंस इस दिन सिर्फ प्राइस नीचे गया है, इसके लिए इसको बेरिश candlestick बोलते हैं और ये कैंडल का कलर रेड कर देते हैं। आई होप आपको ये क्लियर है। चलिए आज का सेशन हम यही कंक्लूड करते हैं। अगर आपको ये पीपीटी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification and do like the video and share the video. अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो यूपीआई आईडी आपकी स्क्रीन पे होगा, और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट ओपन करके आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये वाली बैक टेस्टिंग शीट चाहिए तो मैंने ऑलरेडी शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी स्ट्रेटजी आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोस में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटजीज के वीडियोस भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.